वाहिर जी का खालसा, वाहिर जी की फते, आज आपां हेम कॉंट बारे कुछ विचार करांगे, जिनुके अनजान पुने दे बिचे सिखा ने हेम कॉंट साहिब करना शुरू कर देता है, ते एथे एभी कहानी जोड़ी गई है, के पिछले जनम दे बिच बिचेतर नाटक दे मताबक गुरू गोबिन सिंग जी ने एथे तपस्या पगती कीती सी, क्योंके बिचितर नाटक दे बिचे चीज़ां लिखिया हुई हैंने हेम कॉंट परबत है जहां, तेहें अधिक तपस्या साथ दी, एस सारा को जो साड़े अनजान बुला रहा ने, अनजान लिखा रह जोड देता है, हुन सवाल पैदा हुन्दा है, कि की गुरू गोबिन सिंग जी पिचले जनम दे बीचे साड़े गुरू है गे सी, की गुरू नानक दी विचार तारा दा पिचले जनम दे बीचे उननों पता लगया सी, ये गुरू नानक साह भी ये दा मतलब है, पिछले जनम दे बिच उसे हमाला परबत ते गुरु गोविंग सिंग नूं मिलना आये होंगे कि मैं तो अनूं अपने जड़ विचार ने गुर्बानी दा जड़ा असूल है उतो अनू समय उनवास्तिया आया जदों के ए साच नहीं है पिछले जनम दी कानी पहली गलता सरा सर नहीं होए उतनी देर तक उना दी गल जे चंगी है गुर्बानी अनूसार है असी मन सकते हैं जड़ी गुर्बानी दे असूला दे अनूसार मेल नहीं खांदी ओ गल असी मनन दे पाबंद नहीं है जे सारें दी इस तरह गल मननी पवेगी ता फिर ता पिर्थी चंद सिरी चंद अते होर्ती इर्मली बगएरा उना सारे ने जो बोले जो लिखे आ उभी सारा मनना पवेगा उता एसे जानम चाखे ऐसी उना ने उन्हें ए जड़ा हेम कुंट है इदे बारे परचलत कीता गया पहली वारी उननी सो चौंती दे बिच पंडत तारा संग नरोतम ने अप तीरी गड़वार दे इलाके बिच एक सोहन संग नाम दा साद आते मोदन संग नाम दा रटैर फोजी दो मानू इने तारा संग नरोतम ने उत्षा दिता के तुसी उत्षे जाके ओ जगा लबो आओ मैं तो अड़ी साहता करदा हाँ ए दो में कुंट पिर के आए इनने दवारे बास्ते पैसा दे दे वे अते नाल नाल सडा पर चार भी करे उना जमाने च उन्नी सो चोंती दे बिच पाई वीर संग दी सारे पासे चड़ सी लेखन दे बिच ओ बहुत अग्ये सी ते सरकारे दरवारे भी ओधी पौँच सी ए दो में आके पाई वीर संग नू मि प्रताल करके इना नू उत्षा देता नाल गुर्दवारा बनाण वास्ते पैसे देते आते इना नू महिनावार तनखा देन दा वाच्यन देके ओथों बिदा कीता के तोसी ओथे जाके गुर्दवारा बनाओ ओ प्रंत फोजी मोधन सेंगा है 1960 दे बिच चड़ाई कर गया ते जड़ा सोन सेंग सी ओ पहला चलाई कर चुक्या सी ते 1960 दे बिच एक ट्रस्ट बनाया गया क्योंके लोकां दी आवाजाई शुरू हो गई ए ट्रस्ट कानपुर्दे बिच बनाया गया ते एस ट्रस्ट दा जड़ा फौंडर ट्रस्टी सी ओ अजकल दे राजनीता वान सेमर जी से मान दा पिता सरदार जुगिंदर सेंग एस हेम कॉंट ट्रस्ट दा फौंडर ट्रस्टी सी पाव के मोड़ी लोकां दे बिच जीना ने हेम कॉंट नूं उबारन दे बिच अपन रिशी केस दे विच्च एक सकूल भी खोले आगया दसमेश वे दियाला। अपनी महान कोश मकमल कीती है ते तो सी हरान होगे महान कोश दे विच्च हेम कॉंट दा कोई जेकर तक नहीं है क्योंके 1907 तक हेम कॉंट दे विच्च कोई गुर्दवारा कोई यादगार कोई गुरु साहब दे तपस्या करन दी था हाले होई ही नहीं सी ए उननी सो चौंती दे विच्च पहली बारी शुरू कीती गई है फिर एक हैली ये रिशी केस तों 275 किलो मिटर पहाडां दे विच्च है जिन्हों आज है मकॉंट केंदे ने सोड़ा किलो मिटर तां पैदल चल के भी जाना पैंदे ते बाकी बसां दा सफ रहा है गुरु प्यार वाले हो कदी सोच के वेखो इतना समा इतना पैसा इतना पहाडां दे विच्च मशक्त करनी ते मुशकलां चलनी यां ते कई वारी तां जेमें 19-2012 दे विच्च हड आ ना लोकां बलों भी ओ बेहसाबा सी ओ ते फोजी प्रावाने ता बहुत लोकां नो बचा लेया ते बाकी ता ना देवत्या ने बचाया ना हेमकुंडदी किसे शक्ती ने बचाया ना पयारिया ने ना मूर्तिया ने हाँ फोजीया ने हडतों तफानतों बहुत लोकां नो बचाके थाओं थाईं पेजिया साद सौन सिंग ने ए परचा रहा के एक वारी एथे मैं आया सी कुमन फिरन वासते एक कोर्णेंदे बिच्य मैंनू एक अलौकक शेर नजर आया मैंनू लगिया के एक कुई करामाती शेर है मैं ओशेर तो ड़रा नी मैं ओ शेर नो जाके नमशकार कीती ओ शेर फिर भी बैठा रहा फिर मैं हाथ जोड़ के बेंती कीती के शेर जी तुसी के ते होर चले जाओ ए ते गुरु गोविंश सिंग साहब दा अस्थान है ते शेर मेरी गल समझ के ओथों चला गया ते मैं नो पका यकीन हो गया के ए शेर कोई करामाती शेर सी ते ए ओ अस्थान है जी दिराखी कर रहा सी ए शेर जिते गुरु गोविंश सिंग दा तपस्या करन दा अस्थान है ते ए थे हरानी दी गल है पांडवा ने ए थे तपस्या कीती सी ओ भी पिछले जानमाच हालांके पुराणक कथा है पिछले जानमाच कहें दे पांडवा ने बे थे तपस्या कीती सी फिर जदों पांडवा दा तर्ती दे उत्तों उमर बहागी समा पूरा हो गया ते उन्हाने बापस जाना सी स्वारगा आदकनों काणियां दे मताबक कहें दे फिर भी हेमकोंड़तों ही उडारी मारी हो ने क्योंके हेमकोंड़तों पांडवा ने कारण मशूर है ते ओते गुरुगों में से उन्हों बठावना भी जरूरी बन गया इना लोकां वास्ते जड़े एलखारी इस तरह देने हालांके शापत सरांग चोटियां आदे का बहुत सारीयां ने उन्हा पहाडां दे बिच्चे पर एथे जिते गुर्दवारा बना देता गया ते साड़े सेख पर बेयंत पैसा खर्च के बसां दा, ट्रकां दा, टैक्सियां दा, होटलां दा, आवाजाई दे होर अनेका खर्चे मैं रिशी केस दे बहुत सारे लोकानों पुछिया दुकान दारानों टाब्यावालानों जदों ओथे रहना सी बई तो अड़े आमदन दा सादन की है ना आए थे रिशी केस्च हरदवार, ना फैक्टरिया ने, ना कोई बहुत इबदिया खेती हों दी है तो अड़े आमदन दा सादन की है एक दुकान दर जड़ा मैंनू चंगी तरह जान गया सी ओ करन लेगया गया गयनी जी इना गलानू कानू शेड़ दे हो मैं क्या फिर भी दस्दियो किरपा करके मेरी जानकारी जवादा हो जावेगा करन लेगया तो अड़े बाबे ते साद़्े बाबे जिन्दाबाद मैं क्या एक ही मतलब होया मैं तरह सवाल होर कीता है तो उसी जवाब होर दे जाने हो करन लेगए हमा अजे फिर कायरे हैं साड़े बाबे आते तो अड़े बाबे जिंदाबाद मैं कह समझा आदे ओ जराक में नुमाएं अण जाना कायरे लेगए साड़े हिंदू बाबे कायरेने के हर दवार रिशी केश पवित्तर था है एथे तोसी गंगादे विच फुल पाओगे मुर्दयानियां हडियां पाओगे ता ओव सुरगानु जानगे जे एथे आके शनान करोगे तो अड़े पाप कटे जानगे एथा बेयांत साड़े बाबे नियां गल्ला ने हुन तो अड़े बाबे ने हेमकुंड बना देता ते एथोंदी लंग दे आउंदे जानदे लोग की ताब्यांते ठैर देने होटलांते ठैर देने टैक्सियां कर देने बसां कर देने शनान कर देने दुकाना तो समान खरीद देने केंदा एदी बदावलत तो अड़े बाबे या ते साड़े बाबे जिन्दावाद इना गल्नादे कार्ण रिशी केस वरगे सायर मला मल होएने ते असी भी अपना वधिया गुजारा करी जाने या ए बाबे अधी किरपा नवसारा को हो रहे है नहीं ते पहाडांच के ते कोज के वेखो जून दो हजार बारां दे विच जदो तुफान आये ने बहुत सारे उदर रिशी केस दे अलाके चा कोई जानी सकया लम्मे समय तक ता जून दे मीने चा रिच्छ कठे होके ओस अस्थान दे उते जिते गुरु गोवन सिंग दा गुर्दवारा बनेया होया ओ दे अंदर बैठ गे जाके ओ मादा रिच्छनिया ने आपने बच्चे दे देते होते लागपाग 6-7 मिने गुरु गोवन सिंग दे अस्थान दे होते जमेके एक एंदे ने ओ रिच्छनी ने आपने बच्चयानू प्रवार समेत पालया वड़े की ता ते जदों तुफ कानू दसेया ते रिच्छ केसे तो निकले ना ते अंतनू फाउज दी साहता लेनी पई फाउज वालया ने हवाई फैर कीते डर दे मारे रिच्छ ओथों आपने बच्चयान समेत दोड़गे ओथे और माले भी पाड़ साड़ देते गुरु गरां साब निया जो बीड़ा अने भी तरह तरह बयान देते के गल्त होया ते बाद दे भी सब कोई एंसे तरह १े तरह ठीक हो गया उनू जाके समार और के समार के नमे गुरू ग्रण साब 2 सूरोप रहे ते नमे रमाले रहे ते नमे धरीयां ताट बचा ले तो जातरु अंदा पिर रॉनका लागिया माया दे अंबार फिर लगन लाप पए गुरू पैरवालेओ एथे ही पिछले जनम बिच आरूंग जेब ने भी तपस्या कीती सी काणिया दे मताबक जो बिचितर नाटक दे भीच लिखिया हुई जाने पिछले जनम जदों आरूंग जेब एथे तपस्या कर रहा सी केंदे ओदों एक देवी आगी दर्यादे उते शनान करन हरा नी उन्दी है एदेविया माया नूँ होर के ते मदानी लाके चे शनान करन उताईनी लब दी ते केंदे ओस देवी मायी वल वेह के आरूंग जेब दा मन बेईमान हो गया ओ देवल अग्गे बदिया ते देवी मायी ने रुडा पाया ते केंदे जी गुरु गोमिन सिंग दी भी अक खुल की यड़े तपस्या कर रहे सी कोड़े बैठे तो देवी माई ने अपने कोड़ों गुरु गोविन सिंह नो किरपान दिती, ते आख्या तुँ दुश्ट दमन ए, एस दुश्ट दा तुँ नास कर दे, पिछले जानम बाले आरुंग ये बदा गुरु गोविन सिंह ने कहने ओथे खातमा कीता, एस करके दुश्ट दमन ब जड़ा आउरंग जेव ने जलम कीता है गुरु कर दे उते अगले जानम च जानी के वर्तमान समय च ता ओ कहें दे पिछले जानम देवी चे गुरु गोमिंच सेंग ने आउरंग जेव नू मारया सी उन्हें अपना उसे तरा बदला लेना सी उन्हें गुरु प्यारवाडे ह एहुई देवी गुरु गोमिंच सेंग नू करपान ना दिन दी एकवारी नहीं नैना देवी दी पगती भी गुरु गोमिंच सेंग ने कीती ते उन्हें भी गुरु गोमिंच सेंग नू करपान दिती ते नाड ओ शक्ती माता बनके देवी पता से पाउण आई जदो प्रिंसिपल हर्पाजन सेंग ने अपनी किताब दे विच इना चीज़ां दा जकर कीता हुए है ते ओ कताब चों एक लेख लेके मैं अपनी किताब ची भी पाया हुए है ते कें दे ओ शक्ती माता बनी फिर माता साहब उन्हों से खकानला पई ते एहुई समा पाके गुरु गोभी सिंग दी कालपनेक तावरते तीजी पत्नी माता साहब का ओर ठाप देती गई जदों के सरसर गलत है गुरू गोभी सिंग दा इक कोव्या सी पहला ओसे माता नूँ जीतो जी कहन दे सी बात देविच ओसे नू सुंदरी जी कहन दे सी साहब का ओर नाम दी कोई आउर गल्ला ते देवियां ने करपाना दितियां अते गुरु गोविंसें ने पिछले जानमें चेहों तपस्या पगतियां कीतियां ए चूटतों सवाए कुछ भी नहीं है गुरु प्यारवाड़े ओ यात्रा जम जम करो जिते मर्जी जाओ कुमों फिरो पर कदे गुर्बाणी न मांगे फिर असी कैन ते अत्षा मन्च पैदा होवेगा एको है पाई एको है साहिब मेरा एको है एतने एक बचन परवान करने हो याँ पुल्ला निखिमा वाही गुरु जी का खालसा वाही गुरु जी की फतिए